हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Informate Education में। सो गाइस, मेरा नाम है rohit prajapati and today we are going to discuss about CBFC। CBFC क्या है? देखो, CBFC है central board of film certification, ठीक है, ये है इसका पूरा का पूरा नाम। इसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हम काफ़ी कुछ इस वीडियो में जानने वाले हैं। देखो, ये ऑर्गेनाइजेशन वैसे तो जैसे आप कभी फिल्मों में, फिल्म देखने जाते हो ना, थिएटर वगैरह में जाते हो या टीवी वगैरह पे अपनी फिल्म तो देखते ही होंगे, तो जब भी आप कोई मूवी देखते हो सबसे पहले एक चीज़ आती है स्क्रीन पे, एक सर्टिफिकेट टाइप का आता है जिस पे लिखा होता है भारत सरकार, है ना, जो भी मिनिस्ट्री वगैरह है वो, और फिल्म का नाम वगैरह होता है, बहुत सारी डिटेल होती है वैसे तो, लेकिन मोटा मोटी मैं आपको समझा रहा हूँ कि क्या होता है। तो उस पर फिल्म का नाम भी होता है और किस कैटेगरी की है, मतलब किस टाइप की फिल्म है, कौन सी कैटेगरी में उसको डाला गया है, सर्टिफिकेट उसको रिव्यू करने के बाद वही जो सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाता है ना, वो सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवाने वाली ऑर्गेनाइजेशन कौन है, वो है ये CBFC, जिसका नाम है central board of film certification. इसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हम जानने वाले हैं, समझने वाले हैं कि ऑर्गेनाइजेशन पूरी तरह से, मतलब बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और ऐसी ही बहुत सारी जो हमारे चैनल में फिलहाल देखो, वैसे तो चैनल पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशनल वीडियोज़ हैं, लेकिन जो फिलहाल हम सीरीज़ कवर कर रहे हैं वो है इंस्टीट्यूशन बॉडीज़ और जो regulatory बॉडीज़ हैं उनके बारे में। तो पूरी पूरी प्लेलिस्ट अवेलेबल है, जाइए इंस्टीट्यूशन एंड regulatory body के नाम से प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट वाले एरिया में जाइए, वहाँ पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको, आसानी से देख सकते हैं आप, बहुत सारी वीडियोज़ हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशनल वीडियोज़ हैं। सो, आगे बढ़ते हैं। देखो, CBFC, central board of film certification, नाम से तो वैसे आपको पहले ही मैंने काफ़ी चीज़ें बता दी हैं। So is a statutory film certification body, तो सर्टिफिकेशन प्रोवाइड करती है जो कि आती है ministry of information and broadcasting के अंडर, गवर्नमेंट ऑफ India की है ये मिनिस्ट्री, ठीक है, तो इसके अंडर आती है, गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है पूरी तरह से, ठीक है। So it works for regulating the public exhibition of films under the provision of cinematography act 1952। इस एक्ट के थ्रू इनके कुछ गाइडलाइंस हैं जिसके द्वारा ये लोग रेगुलेट करते हैं कि किस टाइप की फिल्में दिखाई जानी चाहिए हमारे देश के लोगों को, मतलब कुछ गलत तरीके का कंटेंट तो नहीं दिखाया जा रहा ना, है ना, तो उसको पूरा रिव्यू किया जाता है कि उसको किस कैटेगरी में डालें। जैसे 18 से ऊपर वाले लोग ही देख सकते हैं, है ना, मैच्योर लोग देख सकते हैं, या फिर बच्चे भी देख सकते हैं, या, या फिर सब कोई देख सकता है, पूरी फैमिली एक साथ बैठ के देख सकती है। तो ये अलग-अलग कैटेगरीज हैं, कैटेगरीज जो इस पे मतलब जिस टाइप की कैटेगरीज में उनको डाला जाता है, मैं आगे डिस्कस करने वाला हूँ आने वाली स्लाइड्स में। So films can be publicly, uh, exhibited in India only after they have been certified by the Central Board of Film Certification. अगर इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा सर्टिफिकेशन किसी फिल्म को नहीं मिलता है तो वो फिल्म दिखाई नहीं जा सकती भारत में, ठीक है, वो इलीगल है, है ना। बिना सर्टिफिकेशन के कोई मूवी दिखाई नहीं जा सकती। जब भी कोई फिल्म निर्माता है उसे सर्टिफिकेशन लेना ही पड़ेगा अपनी फिल्म को India में दिखाने के लिए, चाहे वो टेलीविज़न पे दिखाए चाहे वो, अ, थिएटर में दिखाए, ठीक है। सो, आगे बढ़ते हैं।
सो देखो, फॉर्मेशन ऑन 15 जनवरी 1951, 15 जनवरी 1951 में इसका फॉर्मेशन हुआ था, एस्टेब्लिशमेंट कर दिया गया था। वैसे उससे पहले भी थी लेकिन उसका नाम अलग था और वो बहुत पुराने टाइम में 1920 के टाइम में एक इस्टेब्लिश हुआ था, जो कि अंग्रेज़ों से भी, अंग्रेज़ों के टाइम की बात है। तो वहाँ पे भारत तो उस टाइम बहुत बड़ा था। तो इंडिपेंडेंस के बाद की बात करी जाए तो ये इस्टेब्लिशमेंट हुई थी, एक अच्छे तरीके से बनाया गया था, जो कि CBFC का गठन हुआ था वो था 15 जनवरी 1951 को। हेडक्वार्टर जो है इसका वो है मुंबई में, ठीक है। वैसे तो बहुत सारे ऑफिसेज हैं अलग अलग जगह, नाइन नौ जगह पे ऑफिसेज हैं इसके, लेकिन जो मेन हेडक्वार्टर है वो है मुंबई महाराष्ट्र में, क्योंकि भाई मुंबई में ही ज़्यादातर फिल्म सिटी समझ लो है, हैं। वैसे तो देश के बहुत सारे एरिया में आजकल फिल्म सिटी बन चुके हैं, पहले काफ़ी पुराने टाइम से ही बन चुके हैं, ठीक है। जो करंट लीडर कह लो या फिर आप Chairperson कह सकते हो वो है प्रसून जोशी, ठीक है। So the board has nine regional office, इसके अलग अलग रीजन में लगभग नौ ऑफिस हैं, जो कि हैं त्रिवेंद्रम, चेन्नई, हैदराबाद, बेंगलोर, मुंबई, क्यूटक, गुवाहाटी, कोलकाता, न्यू दिल्ली। नाम आपके पास है, आपकी स्क्रीन के ऊपर नाम है। So the first head was C S Agarwal, जो इसके पहले हेड थे, पहले Chairperson जो थे वो है थे सी एस अग्रवाल फ्रॉम कब से कब तक थे, 15 जनवरी 1951 से लेके 14 जून उन्नीस सौ चौवन तक पहले, ठीक है। और जो करंट है वो है प्रसून जोशी, ठीक है। इन्होंने कब ज्वाइन किया, और ये जो करंट है वो है ट्वेंटी एट्थ, अट्ठाईसवें Chairperson है, ठीक है। और इन्होंने ज्वाइन किया था फ्रॉम 12 अगस्त 2017 और अभी करंट में भी यही हैं। सो गाइज अब आते हैं टाइप्स ऑफ certificates पे, मतलब किस किस टाइप के, किस किस कैटेगरी की सर्टिफिकेशंस प्रोवाइड कर जाती हैं अलग अलग फिल्म के हिसाब से, अलग अलग कंटेंट, मतलब उसमें क्या दिखाया गया है उसके हिसाब से। ये कुछ चार कैटेगरीज हैं जो है U, U A, A and S. अब बारी बारी से इसके बारे में डिस्कस करते हैं। देखो जो यू है उसमें आता है अनरिस्ट्रिक्टेड पब्लिक एग्जीबिशन, मतलब कोई भी देख सकता है। जिस भी फिल्म को you category में डाला गया है, you certification मिला है, उसको आप इजीली देख सकते हैं, बच्चे से लेके बूढ़े कोई भी देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फैमिली फ्रेंडली फिल्म है, मतलब कोई पूरी फैमिली के साथ बैठ के आप देख सकते हो। जो यू ए कैटेगरी में आती हैं उसमें parental guidance for children under age twelve, मतलब जो 12 और 12 से छोटी उम्र के बच्चे हैं उनको पेरेंट्स की अनुमति लेनी पड़ेगी उस मूवी को देखने के लिए, ठीक है। अब जो ए कैटेगरी में आता है वो हो जाता है अडल्ट में, मतलब रिस्ट्रिक्टेड टू अडल्ट्स, ठीक है। जो सुटेबल है 18 साल के जो बच्चे हैं, 18 साल के जो वयस्क हैं और उससे जो ज़्यादा हैं वही इस मूवी को देख सकते हैं जो ए कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। तो अब आपको समझ आ रहा होगा कि जो आप फिल्में देखने जाते हो वो किस किस कैटेगरी के हिसाब से होती हैं। फिर आता है एक एस कैटेगरी में, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें restricted to a specialised group of people such as engineers, doctor, scientist, ठीक है। डिपेंड करता है ये CBFC CBFC के ऊपर वो किस तरीके से उसको डिफाइन करती है। लेकिन मोस्टली ज़्यादातर ये तीन तरह के ही certification मिलते हैं। ये कई कई कुछ किसी किसी कैटेगरी में ही कभी कभार ही किसी मूवी को मिलता होगा, ठीक है। सो आगे चलते हैं, देखते हैं। अब देखो जो बोर्ड्स की कुछ गाइडलाइंस हैं वो है ये। इस गाइडलाइंस के हिसाब से ही जो पूरी की पूरी बोर्ड्स है वो काम करती है। और भी बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन मेजरली वो लोग फोकस इन्हीं गाइडलाइंस के ऊपर करते हैं। उसमें क्या क्या है देखो, बारी बारी से पढ़ते हैं। Anti social activities such as violence may not be glorified, है ना। वॉयलेंस नहीं होना चाहिए, कोई एंटी सोशल एक्टिविटीज़ नहीं होनी चाहिए आपकी जो फिल्म है या फिर जो भी आप दिखाना चाहते हो पब्लिक को। Criminal acts may not be depicted, जो क्रिमिनल तरीके से काम होते हैं वो सारी चीज़ें नहीं दिखाई जा सकती, ठीक है। फॉलोइंग is prohibited, ये जो ए बी सी लिखा हुआ है, involvement of children in violent acts and और अब्यूज़ अब्यूज़ और ridicule and physical mental handicap. तो ये बारी बारी से ये सारी चीज़ें हैं, आप इजीली बारी बारी से स्क्रीनशॉट लेके चाहे तो पढ़ सकते हैं या फिर स्क्रीन को, इस वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं, आपको समझ आएगा। तो ये सारी गाइडलाइंस के ऊपर काम करते हैं, उसके हिसाब से अलग-अलग कैटेगरी प्रोवाइड की जाती है मूवीज़ को, ठीक है, उसके हिसाब से रिस्ट्रिक्शन लगता है। सो गाइज आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ समझ आ गया होगा अबाउट CBFC कि एक मूवी को, एक तो सबसे पहले इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में समझ आएगा होगा, होगा कि ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके से वर्क करती है, क्यों बनाई गई है ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, और किस तरीके से किसी मूवी को certification मिलता है, ठीक है। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। ऐसी ही बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने के लिए, इस इन्फॉर्मेशनल वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगली किसी ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।